jio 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 शायद ये वीडियो भी आप अपने jio के सिम पे ही देख रहे होंगे। तो भैया फाइनली jio ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है jio दिवाली ऑफ़र, जिसमें इस दिवाली jio आपको आज तक जो भी फ्री का बेनिफिट्स बोले तो अनलिमिटेड इनकमिंग कॉल्स, डेटा देते आया था, आपसे इस दिवाली वो सारा बेनिफिट्स वापस लेगा। यानी आज तक jio जो भी अनलिमिटेड कॉलिंग वाले बेनिफिट्स अपने सारे प्लान्स में सारे jio यूज़र्स को दे रहा था, टेंथ ऑफ़ अक्टूबर से वो सारे बेनिफिट्स बंद कर दिया जाएगा। जी हाँ, आपने सही सुना, यानी jio नंबर से किसी दूसरे कंपनी पे अगर आप कॉल करेंगे तो उसके लिए आपसे jio चार्ज लेगा, वो भी छह पैसे पर मिनट की दर से। पर रुकिए रुकिए, आखिर jio का ये फ्री आउटगोइंग कॉल वाली सर्विस बंद क्यों होगी? क्या हमें कॉल्स के लिए अलग से पैसा देना होगा? आखिर हमें jio से कॉल करने के लिए कितने का रिचार्ज करवाना होगा? तो इस वीडियो में आपके jio से जुड़ी सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। So hi guys, I am Rishu and you are watching Tech Rishu. तो पहला सवाल आता है कि jio का आउटगोइंग कॉल वाली सर्विस जो कि अभी तक फ्री था, अचानक से उसके लिए अलग से पैसा क्यों लिया जाएगा? तो चलिए इसे आसान सी भाषा में समझते हैं। तो यहाँ कॉन्सेप्ट आता है IUC चार्जेस का। ये उस टाइम से लागू है जब jio मार्केट में एग्जिस्ट भी नहीं करता था। तो मान लीजिए अगर आप किसी भी सिम से, मान लेते हैं jio से अगर आप airtel पे कॉल करते हैं तो उसके लिए jio को airtel को IUC चार्ज देना होता है, जिसे कहते हैं इंटरकनेक्ट यूजेज चार्ज। इसका मतलब अगर आप पहले वाले सिम से दूसरे वाले सिम पे कॉल करते हैं तो उसके लिए पहले वाले सिम को दूसरे वाले सिम को IUC चार्ज देना होता है। और ये IUC चार्ज ना ही तो jio ने लगाया है और ना ही किसी और ऑपरेटर ने। ये कॉलिंग चार्जेस लगाता है ट्राई, जिसे हम कहते हैं telecom regulatory authority of India. तो ट्राई ने 1 अक्टूबर 2017 में इस IUC चार्ज को 14 पैसे से घटाकर 6 पैसे कर दिया था। और उसी टाइम ट्राई ने बोला था कि ये चार्जेस 1 जनवरी 2020 से बिल्कुल ही हटा दिया जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि आज तक भले ही हमें jio में अनलिमिटेड कॉलिंग मिलती थी, बट ये बिल्कुल भी फ्री नहीं था। jio 6 पैसे पर मिनट के हिसाब से आज तक अपने खुद के पैकेट से उन ऑपरेटर्स को पे किया है। पिछले तीन सालों में jio ने 13,500 करोड़ नेट IUC चार्जेस बाकी दूसरे ऑपरेटर को पे कर चुका है। तो ज़ाहिर सी बात है, अब आप पूछेंगे क्यों? तो jio को लगा था कि 31 दिसंबर 2019 तक अगर मैं ये चार्जेस खुद से भी पे करता हूँ तो ये बाद में मेकअप हो जाएगा। जैसे कि ट्राई ने बोला था कि 2020 के शुरुआत में ही ये चार्जेस हटा दिया जाएगा। तो अचानक से ट्राई ने jio पर ये चार्जेस क्यों लगा दिया? तो जैसे कि हम सभी को पता है कि jio के प्लान्स बाकी सारे ऑपरेटर से सस्ता है, तो बाकी सारे ऑपरेटर के लोग यानी कि airtel, vodafone, Idea SIM use करने वाले लोग jio पर मिस्ड कॉल मारते हैं डेली बेसिस पे, और jio वाले बाद में उस ऑपरेटर पे कॉल करते हैं। तो इससे होता ये था कि jio पे 25 से 30 करोड़ मिस्ड कॉल डेली बेसिस पे आने लगे थे। तो इसकी वजह से बाकी सारे सिम वाले ने ट्राई को कंप्लेन की कि jio की वजह से उनका काफी नुकसान हो रहा था। तो फाइनली ट्राई ने ये बातें मान ली और jio पर टेंथ ऑफ़ अक्टूबर से ये चार्जेस इंप्लीमेंट कर दी। तो घुमा फिरा के बोला जाए तो इसमें लॉस हम सारे यूजर का ही है। पर अब क्या होगा, अगर आपने jio का रिचार्ज टेंथ ऑफ़ अक्टूबर से पहले करवाया है तो उस प्लान के खत्म होने के बाद आपको कॉलिंग के अलग से छह पैसे पर मिनट वाले प्लान के रिचार्ज करवाना होगा। पर टेंथ ऑफ़ अक्टूबर के बाद अगर आप कोई भी रिचार्ज करवाते हैं तो उसमें अनलिमिटेड कॉलिंग फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होगी।
उसके लिए आपको अलग से IUC Top Up recharge करवाना होगा, जो कि दस रुपए से शुरू होगा। हालाँकि jio ने कहा है कि कॉम्पेंसेशन के तौर पर वो हर एक दस रुपए का रिचार्ज पर एक जीबी का डेटा प्रोवाइड करेगा। इसके अलावा बाकी के IUC Top Up voucher की लिस्ट आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो कि है दस, बीस, पचास और सौ रुपए के। तो अब बात कर लेते हैं कि आपको jio में कौन कौन सी कॉल फ्री मिलेगी। तो यहाँ सारे Jio to Jio calls free होंगे, सारे इनकमिंग कॉल्स फ्री होंगे, Jio to landline calls free होंगे और जितने भी आप सोशल मीडिया के थ्रू कॉल्स करेंगे वो तो फ्री होंगे ही। इसके अलावा अगर आपके पास एक jio फोन है तो उन्हें भी jio फायदा देगा, जो कि फिलहाल इस पेज में डिस्कस नहीं किया गया है। तो अब बात कर लेते हैं कि आखिर आपको कब तक Jio to non Jio call पर IUC चार्जेस लगेंगे। तो jio ने कहा है कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019 तक ये चार्जेस टेम्पोररी बेसिस पर लगेगा। जैसे कि ट्राई ने बोला है कि 2020 के शुरुआत से ही ये IUC चार्जेस हटा दिया जाएगा सारे ऑपरेटर से। तो jio ने हम सारे jio यूजर्स को ये दिलासा दिया है कि शायद थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019 के बाद ये चार्जेस हटा दिया जाएगा। फिलहाल के लिए मैं तो यही बोलूंगा कि अगर आपको jio से भी किसी और सिम में कोई सस्ता प्लान मिलता है तो आप jio सिम को उस सिम पे पोर्ट करवा लीजिए। तो ये थी jio से जुड़ी कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपको jio से जुड़ी अब भी कोई डाउट हो तो आप मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसके बारे में पता चले। और हाँ, इसी तरह के ट्रस्टेड और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए Tech Rishu चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। So I hope you like this video. Thank you.